आम आदमी कैसे परिशान है पेट्रल डीजल के बढ़ते दामों को लेकर और फिर रसोई गैस सिलिंडर में बढ़ती कीमतों को देखकर अब तो रसोई गैस के बाबाद घर के खर्चों में भी मानौ आग लग गई है फरवरी में ये तीसरा मौका है जब लगातार लपीजी के दाम बढ़े हैं 21 दिन में 100 रुपे के इजाफे के साथ लपीजी सिलिंडर अब 800 रुपे को क्रॉस कर चुका है लेकिन देश की वित्तमंत्री कह रही हैं उन्हें नहीं पता कि महँगाई के धर्मत संकट से देश कैसे बाहर निकलेगा लपीजी में महँगाई की आज 21 दिन में 100 रुपे का इजाफा विक्रमत कीजी विकास के लिए दाम बढ़ाने की रखतार तो ऐसे ही रखनी पड़ेगी रसुई गैस के दाम परवरी के महीने में सिर्फ तीसरी बार ही तो बढ़े हैं लेकिन अगर आप सच्चे तेजभक्त हैं तो कसम है आपको कि महँगाई पर सवाल बिलकुल मत उठाइए वैसे ही महँगाई सरकार एक कंट्रोल के बाहर है और पेट्रोलियम कंपनिया डाम बढ़ा कर खामखा सरकार की फजिहत कराने में लगी है उधर घर की होम मिनिस्टर है जो सरकार पर अपरी बढ़ास निकाल रही है अब रोज के जो काम है वो तो ही है अब तिवार आरा उसकी भी तैहरी करनी है इतनी महंगाई में हम तरह तरह के विंजल मनाते थे लेकिन इस महंगाई में लगता उतना नहीं मना पाएंगे खरेलू गैस लेंडर फरवरी में ही तीसरी बार महंगा हुआ अब 832 परे की कीमत हो गई है तैसे में किस कदर आपका बज़ट जो बिगला है इतनी महंगाई में जैसा कि आपने बताया ही है कि इतनी महंगाई और ये फरवरी में तीसरी बाल गयास सिलिंडर के दाम बड़े हुए है तो ये सरकार को सोचना चाहिए कि एक मिडिल क्लास फैमली कैसे सर्वाइब कर पाएगी महंगाई की मार ऐसी जला रही है कि फरवरी के महिने में बेजा फ्राई हो रहा है फरवरी के महिने में ही तीन बार एलपीजी के दाम बड़ शुके है सिलिंडर ने एक बार फिर से महंगाई का छटका दिया है आपको बता दे फरवरी माह में ही तीसरी बार सिलिंडर के दामों में इजाफा हुआ है अब सिलिंडरों की कीमत राजधानी लखनों में 835 रुपए के आस्पा था गई है चार फरवरी को 25 रुपए के दाम बढ़ कर 719 रुपए हो गए थी इसके बार 14 फरवरी को सीधे 50 रुपए का इजाफा हुआ इसके बार 14 किलो की सिलिंडर का रेक 779 रुपए कर दिया गया तीसरी बार 25 फरवरी को फिर 25 रुपए का इजाफा हुआ और LPG सिलिंडर के दाम बढ़ा कर 794 रुपए पहुचा दिया गया मंसी जी के पास सोल्यूशन नहीं है कह रहे हैं कि सब डिमांड और सप्लाई का खेल है सर्दियों के मौसम में खपत बढ़ जाती है इसलिए दाव पढ़ गए दिसंबर में रजोई गया सिलंडर की कीमितों में दो बार इसाफा हुआ था एक दिसंबर को 594 रुपे से बढ़ा कर इसका रे 644 रुपे हुआ फिर 15 दिसंबर को एक बार फिर कीमत 694 रुपे करते जई यानि दिसंबर में ही 100 रुपे का इस जाफा हुआ सरकार ठंड और खपत का बहाना बना रही है लेकिन जन्वरी में कडाके की थंड के बावजूद कोई कीमत नहीं बड़ी सवाल यही है कि थंड तो पिछली सरकारों में भी होती थी दिमांड और सप्लाई पिछली सरकारों में भी होती थी लेकिन इस बार ऐसा क्या हुआ कि काम बेकाबू है और सरकार बेबर